इस अब सर्गार करा परवाई सोरा और क्या है काम धाम ठीक से रिवे में नहीं चाहरा नियू इंडिया कोन इंडिया बारा घटना बढ़ते जा यह सिंगनल मैंन का कमी है सिंगनल मैंन का वो ठीक से अपना ड्यूटी नहीं निभाबा है इस्टेशन माश्टर नमस्कार आप देखने एक नीज 24 में अनमनंद है मैं पटना जैक्षनल मौजूद हूँ बीते दिन उडिसा के बाला सोर में जो रेल दुरगटना हुई थी आज हम उस पर हम चर्चा करेंगे अर्जुन इतना बड़ा रेल हाथ्सा हो गया उडिसा में जो की 300-400 लोग मर गया है क्या कही है इसकी कमी के बज़े से सब्सक्राइब कमी क्या यह आकश में घटना घटती है किसी के कुछ करने से तो घटती नहीं है लेकिन दोस्ति किसको दीजिएगा बताएब यह या तो सरकार की ब बिवस्था को यहीं आप दोस्ति जीएगा और किसका दोस्ति होगा किसी मानव का इसमें दोस्त है नहीं आपका क्या नम होगा सीवसंकर नाम जा रहे हैं भागलपूर इतना बड़ा रेल हाथ्सा हुए और इसा में कहीं किसी के कमी के बज़े से तो ऐसा घटना हुगा है अब जारो ठातों को नीन होता आस तरह का जा रहे हैं beneके कि नहीं परिसमें बड़ा हाथ्सा पता है वहां पे 30400 लोग मारे गया हैं कि सके कमी बज़े से क्या कमी के बज़े से तने बड़ी हाथ्सा अदमियों का फॉल्ट है उनका टेक्नोलोजी भी फॉल्ट हो सकता है पता नहीं क्या फ़ल्ड है इसब सरकार करा परवाइस हो रहा हुआ है काम धाम ठीक से रिवे में नहीं चाहरा है ध्यान लोग काम नहीं करते हैं आप तो अधियाव लोकिंग होगा है उसका बाद दूर प्रवी हो रहां में तुम मन में डर भी अगा होगा हो फो फो होता है रहा दना कैने विसका गलती बज़स हो रहा है और है पूसे पहले इस सवाल को आप उठाए हैं बहुत खुशी की बात है देखिए जहां तक बाला सवर में घटना हुई है उडिसा में और अब तक के सदियों का सबसे बड़ा रेल दुर घटना आई है और विसे जो जांस टीम या जो भी रेल मिनिस्ट्री से आड़ी है कवर उसमें तो कुछ बताया जा रहा है कि ट्रेल हो गई जिसमें से कि सिक्व एक्सप्रेस जो है वो आकर की पीछे से माल ट्रेन में लगी उसके बाद ड्रेल होनी के वज़े से यसपंद पूर एक्सप्रेस में जो घटना ही हुई है मुझे लगता है कि कुछ टेक्निकल फॉल्ट हुआ होगा उसमें कहां जा रहा है बताई यह मैं अभी पूर्णिया जा रहा हूं यहां से ठीक है तो डर मुझे नहीं लगता है यह तो संजो की बात है इतनी बड़ी डेल लाइन है तो कहीं न कई कुछ न कुछ होनी की संभावना है सरकाट भी कोशिस कर रही है तो जनकारी 9 वे भी शाहिए व्य इस अपना डीट में नहीं निभा पाए तो लिए नहीं निभाबा पाए इस्टेशन मास्टर कहीं ने कहीं आपको ही मन में डर बैठा होगा कि इस तरह से इतना बड़ा रेलात्षा हुगा हुआ है और आप इतना लंबे सफर करने जा रहा है कलकता जाने वाले हैं क्या लग रहा है निभाय तो राता ही है कि ऐसा कहीं गलत काम हो सिस्टम गलत हो जाए तब तो खाम्याजा भूगतना पड़ेगा तो ऐसे तमाम ख़वरों को देखने के लिए देखते रही है एक निस 24 आनंद कुमार की रिपोट पटना